कक्षा छठी, विषय हिंदी, पाठ आठ, जन्मदिन भाग पाँच। बच्चों, इस पाठ के पिछले वीडियो में हमने यह पढ़ा था कि पूजा के जन्मदिन की पार्टी में बिजली और पानी न होने के कारण सभी लोग बहुत परेशान थे। फिर अचानक से वहाँ पर एक चमत्कार होता है, बिजली भी आ जाती है और पानी की भी व्यवस्था हो जाती है, जिसके कारण वहाँ का सारा दृश्य ही बदल जाता है। बच्चे, बड़े सभी लोग चटपटे भोजन का स्वाद लेते हैं और सभी लोग बिजली आने के कारण ठंडी ठंडी हवा का भी आनंद लेते हैं। फिर बबलू अपनी माँ के साथ जब घर वापस लौटने लगता है तो शीला मौसी और उसकी माँ एक दूसरे को देखकर कुछ मुस्कुराते हैं, लेकिन उस मुस्कुराहट के पीछे क्या राज छुपा था यह बबलू कभी भी नहीं जान पाया। तो अब इस पाठ का बचा हुआ शेष भाग हम अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे। घर पहुंचने पर माँ को बबलू किसी सोच में डूबा दिखाई पड़ा। बबलू कुछ नहीं बोला। शीला के यहाँ जो घटना हुई वह अब भी उसकी आंखों के आगे घूम रही थी। जब बबलू अपने घर पहुंचता है तो उसकी माँ देखती है कि बबलू किसी गहरी सोच में डूबा हुआ है। वह घर पर आने के बाद कुछ नहीं बोल रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे शीला मौसी के घर पर जो घटना हुई वह सब अब भी उसकी आंखों के सामने घूम रही है। अपने आंगन की गौरैया की प्यास से खुली चोंच, बाहर सड़क की नाली में जीभ निकाले हाफता हुआ टॉमी। शीला मौसी के यहाँ प्यास से सूखता उसका गला। बबलू ऐसा सोच रहा था कि जैसे आंगन की कोई गौरैया है, उसे बहुत तेज़ प्यास लगी है और उस प्यास के कारण उसकी चोंच किस प्रकार खुली है। सड़क के किनारे नाली में पानी को तलाशता हुआ जब कोई कुत्ता उसमें देखता है तो पानी न होने के कारण कैसे वह अपनी जीभ निकालकर हाँफ रहा है, वह वह मन ही मन सोचता है। शीला मौसी के यहाँ पानी न होने के कारण, प्यास के कारण उसका किस प्रकार बुरा हाल हुआ था, यह सारी बातें सोच कर बबलू बहुत परेशान था। पंखा कूलर जरा देर के लिए बंद रहने पर बहता पसीना, बहुत कुछ। और जब थोड़ी देर के लिए गर्मी में पंखा या कूलर बंद कर दो तो उसके कारण हमारा क्या हाल होता है, यह सारी बातें सोचकर बबलू बहुत परेशान था। नहीं, अब वह ऐसा कुछ भी नहीं करेगा।
माँ, कल से मुझे आँगन में किसी बर्तन में पानी भरकर रखना है। माँ हंसकर बोली, तेरे कारण पानी बर्बाद होने से बचे तब ना रखे। माँ, अब पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होगी, बबलू आत्मविश्वास से भरकर बोला। बबलू अपनी माँ के पास जाता है और वह अपनी माँ से कहता है कि माँ, कल से मैं एक बर्तन में पानी भरकर घर के आँगन में रखूँगा। तो उसकी माँ हंसकर कहती है कि अरे तुम तो पानी इतना बर्बाद करते हो, तुमसे अगर पानी बचेगा तब ना तुम उसे आँगन में रखोगे। तो वह अपनी माँ को विश्वास दिलाता है कि आज के बाद वह कभी भी पानी को बर्बाद नहीं करेगा। मगर बबलू कभी यह नहीं जान पाया कि शीला मौसी के यहाँ जन्मदिन की पार्टी में जो कुछ हुआ वह एक नाटक मात्र था, उसे सबक सिखाने के लिए। तो बच्चों, बबलू के साथ जो भी शीला मौसी के यहाँ पर जो घटना हुई थी वह सब घटना एक नाटक था। वह सब लेकिन किसने किया था और क्यों किया था वह इस बात को कभी भी नहीं जान पाया। बबलू पानी और बिजली को बहुत अधिक बर्बाद करता था, इसलिए बबलू की माँ और शीला मौसी ने उसे सबक सिखाने के लिए वह सब नाटक किया था। माँ ने चलने से पहले शीला मौसी को फ़ोन पर बबलू की इस आदत के बारे में बता दिया था। शीला मौसी ने भी कुछ करने का भरोसा दिया था। उन्होंने यही नाटक किया जो कि पूरी तरह कामयाब रहा। बबलू की माँ शीला मौसी के यहाँ जन्मदिन की पार्टी पर जाने से पहले उन्होंने शीला मौसी को फ़ोन कर कर के बबलू की आदत के बारे में बता दिया था। तो शीला मौसी ने भी बबलू की माँ को विश्वास दिलाया था कि वह उसे ज़रूर सबक सिखाएँगे। शीला मौसी के यहाँ पानी न होना, बिजली की कटौती, वह सब एक नाटक मात्र था। शीला मौसी ने बबलू को सबक सिखाने के लिए वह सब नाटक किया था, लेकिन बबलू कभी भी इस बात को नहीं जान पाया। अब तो बबलू खुद भी अपने दोस्तों को समझाता है कि पानी और बिजली अनमोल है, इन्हें भविष्य के लिए बचा कर रखो। उस घटना के बाद बबलू इतना सुधर गया कि वह अब अपने दोस्तों को भी यह बात समझाता था कि पानी और बिजली दोनों अनमोल है, इन्हें हमें कभी भी बर्बाद नहीं करना चाहिए। अगर हम पानी और बिजली को इसी तरह से बर्बाद करेंगे तो आने वाले भविष्य में लोग पानी और बिजली के लिए तरसने लगेंगे। इसलिए इन्हें हमें अपने भविष्य के लिए बचा कर रखना चाहिए। धन्यवाद।